हेलो दोस्तों नमस्कार। तो हम लोग indian monsoon देख रहे थे, तो आज हम लोग देखेंगे आपका recent trends of the indian monsoon.
Net बंद कर दिए।
तो आज हम लोग का टॉपिक है कि recent trends of the indian monsoon क्या है। तो इसमें वर्षा कहीं हो रही, कहीं ड्रॉट पड़ रहा है, इंडस्ट्री उससे फ़र्क पड़ रहा है, गवर्नमेंट पे फ़र्क पड़ रहा है, और हमारी जो लाइफ में चैलेंज है वह जाहिर सी बात कहीं ना कहीं जो है सो recent trend of the indian monsoon से फ़र्क डाल रहा है। तो उसी के बारे में आज हम लोग देखने जा रहे हैं। तो चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं recent trends of the indian monsoon की अगर हम बात करते हैं तो <clears throat> सबसे पहला इसमें टॉपिक है आपका कि फ्लड एंड ड्रॉट का, कि कहाँ फ्लड आएगा और कहाँ ड्रॉट आएगा। कहाँ पे फ्लड आएगा और कहाँ पे ड्रॉट आएगा, इसके बारे में अगर हम बात करते हैं यहाँ पे <clears throat> तो आपको पता है, ठीक है। तो <clears throat> ये भारत देश हुआ, तो आपको पता है कि यह जो है आपका जीरो डिग्री लाइन है, तो हमारी मानसूनल हवा ऐसे है, और यहाँ पे क्या है हमारा, यहाँ पे हमारा वेस्टर्न घाट है, ठीक है। तो अब यहाँ पे अगर हम कहें कि फ्लड का सिचुएशन जो बनेगा, तो फ्लड का सिचुएशन सबसे पहला जो बनेगा वह कहाँ बनेगा, तो यहाँ पे वेस्टर्न घाट के वेस्ट साइड में।
क्योंकि यह मानसून की एयर इससे स्ट्राइक करेगी, ऊपर उठेगी वर्षा करेगी, ऊपर उठेगी वर्षा करेगी, और यह जो है सो आपको जून से लेकर के और यह सितंबर तक यही खेल चलता रहेगा। तो जून से सितंबर तक यही खेल चलेगा। तो यहाँ पे ये लगातार बारिश हो रही है इस एरिया में। तो आप देखिएगा कि जब आप अगर अरबियन सी से अगर वेस्टर्न घाट को देखिएगा तो आपको क्या दिखेगा यहाँ पे कि डेंस फॉरेस्ट है। और इसको ब-, आपको बाबा कल्याणी कमेटी और बाकी कमेटी जो बनी थी, कस्तूरी रंगन कमेटी बनी थी, कि इसको जो है सो आपको बचाना चाहिए। तो इसको बचाने के लिए चूँकि यहाँ पे लगातार बारिश हो रही तो यहाँ पे बायोडाइवर्सिटी बढ़िया है, जंगल बढ़िया है, जीव जंतु बढ़िया है, बहुत सारा अच्छा सिस्टम है यहाँ पे। तो यहाँ पे इंडस्ट्रियलाइज हो रहा है तो यहाँ पे प्रॉब्लम आ रहा है। तो अब यहाँ जून से सितंबर तक लगातार यहाँ बारिश हो रही है, तो यहाँ पे आपको क्या होगा, वेस्ट साइड में आपको क्या आएगा, तो यहाँ पे फ्लड आएगा, पहला चीज़। दूसरा यहाँ पे जो आता है वह आपका ईस्टर्न इंडिया में आपको पता है कि दामोदर, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, ठीक है, और बाकी इधर छोटी-छोटी नदियाँ हैं। तो ये सारी नदियाँ चूँकि बारिश को पानी को लेकर के जब जाएंगी तो इस वाले इलाका में लो लेइंग एरिया में क्या आएगा, यहाँ पे फ्लड आ जाएगा। ओके, तो आपको ईस्टर्न इंडिया में फ्लड आना जाहिर सी बात है। तीसरा है आपका उत्तर प्रदेश, Bihar और वेस्ट बंगाल में। तो उत्तर प्रदेश, Bihar और वेस्ट बंगाल जो है आपको पता है कि ये जो है सो आपको गंगा नदी हो गई और इधर से ये ब्रह्मपुत्रा नदी हो गई, ठीक है, और बाकी इधर से ट्रिब्यूटरी और इधर से ये ट्रिब्यूटरी, इधर से ये जो है सो यमुना इधर से आके जुड़ रही है, इधर से सोन आके जुड़ रही है। तो इस वाले इलाका में जो है सो फ्लड आएगा, मतलब यूपी, वेस्ट बंगाल और Bihar में फ्लड आएगा। क्यों फ्लड आएगा? क्योंकि यह लो लेइंग एरिया है। चौथा पॉइंट जो फ्लड का होगा वह कहाँ पे आएगा, तो वह असम में आएगा। असम में क्यों आएगा? क्योंकि यहाँ पे जो है सो आपका Bay of Bengal ब्रांच जो है सो यहाँ पे ट्रैप हो रही है थ्री साइड से, हम आपको बता चुके हैं। और यहाँ पे ट्रैप हो गई थ्री साइड से और कंटिन्यूअस रेन होगा। और यहाँ पे जो वर्षा होती है वह लगभग 200 सेंटीमीटर प्लस में वर्षा होती है, और यहाँ पे जो वर्षा होती है वह आपको 150 सेंटीमीटर के प्लस वर्षा होती है। तो यह जो है आपका जो रेन का जो सिस्टम है उसको आपको समझना पड़ेगा, तो जाके आप जो है सो इसको एनालिसिस कर पाएंगे, अदरवाइज आप नहीं कर पाएंगे। Recent trends में एक आता है कि राजस्थान में वर्षा हो रही है।
और यहाँ पे फ्लड आ रहा है। इसका क्या रीज़न है? इसका रीज़न आप ये दे सकते हैं कि यहाँ पे आपको, चूँकि यहाँ पे जो है सो ये इंदिरा कनाल है, तो यहाँ पे आपको ग्रीनरी हो रही है और ग्रीनरी के साथ में आपको कनाल इरिगेशन हो रहा है, तो यहाँ से हॉट हवाएं जाकर यहाँ से मॉइस्चर ले रही हैं और इधर वाली हवाएं जो मिल रही हैं तो इसलिए यहाँ पे वर्षा हो रही है। तो यहाँ पे दोनों हवाओं के मिलने से यहाँ पे आपको रेनिंग हो रहा है। तो यहाँ पे आपको हमने फ्लड के बारे में आपको बता दिया पूरा कि जो भी फ्लड सिस्टम है उसका। अब यहाँ पे थोड़ा सा देखते हैं कि ड्रॉट का हिसाब किताब क्या है। तो ड्रॉट का हिसाब किताब क्या है, अगर इसके बारे में हम लोग एनालिसिस करें तो हम लोग को यहाँ से क्या मिलेगा। ठीक है, तो आपको ये वाला जो है सो वेस्टर्न घाट हो गया, इधर ये जो है सो अरावली हो गई, और उसके बाद में आपका हो गया कहाँ पे, <clears throat> इधर पे ये आपका विंध्याचल हो गया, और यहाँ पे आपको गारो खासी जयंतिया हो गया। ठीक है, तो आपका ये और ये हो गया आपका जीरो डिग्री हो गया, और यहाँ पे सब डिसेक्टेड हिल हो गया, कटी फटी पहाड़ियाँ हैं। ये हमारी मानसून की एयर हो गई। ओके, तो यहाँ पे ये जो है एयर का फ्लो है। तो ड्रॉट की बात करेंगे आपका, तो वेस्टर्न घाट के ईस्ट स्लोप पे, इस साइड पे आपको बारिश कम होगी और इधर से बारिश ज़्यादा होगी। तो यहाँ पे एक ड्रॉट का रीजन ये बनेगा। उसके बाद में अरावली रीजन पे राजस्थान में, <clears throat> और एक तरह से कहा जाए तो दूसरा जो ड्रॉट का रीजन आपका बनेगा वह उड़ीसा में, कालाहांडी वाला जो इलाका उधर हो गया। उसके बाद में यूपी में मिर्ज़ापुर में, ठीक है। तो ये जो है सो आपका इधर जो है सो बारिश कम होता है, और बारिश कम होगा तो क्या होगा, ड्रॉट पड़ेगा। तो ये जो है सो आपका हिसाब किताब ड्रॉट का हो गया। अब हम लोग थोड़ा सा यहाँ देखेंगे indian monsoon अ गैम्बल, एक जुआ है। तो ये क्या क्या चीज़ पे इम्पैक्ट डालेगा, तो यह जो है सो आपके एग्रीकल्चर पे इम्पैक्ट डालेगा। एग्रीकल्चर पे इम्पैक्ट डालेगा तो एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो इंडस्ट्रीज है उस पे इम्पैक्ट डालेगा। और उसके बाद में मतलब ये आपका इंडस्ट्रीज हो गया, इंडस्ट्रीज के अलावा जो है सो आपका इससे रिलेटेड जो ट्रांसपोर्ट सेक्टर होगा उस पर इम्पैक्ट डालेगा। और जब ट्रांसपोर्ट पे इन सारे पे इम्पैक्ट पड़ेगा तो किस पे इम्पैक्ट पड़ेगा, अल्टीमेट इम्पैक्ट ह्यूमन पे पड़ेगा, ह्यूमन पॉपुलेशन पे पड़ेगा। और अल्टीमेट इम्पैक्ट जब ह्यूमन पॉपुलेशन पे पड़ेगा तो फिर क्या होगा, जो गवर्नमेंट होगी उस टाइम के उस पे पड़ेगा। तो यहाँ पे indian monsoon gamble on the agriculture, industries, transport and population and ultimate effect on the gamble of the on the government. तो यहाँ पे हमें ये आपको याद रखना पड़ेगा कि indian monsoon जो है सो यह एक, एक तरह से कहा जाए तो जुआ है, और हमारे अर्थव्यवस्था को भी, चूँकि रेगुलर होगा तो बढ़िया है, इरेगुलर होगा तो हमारे अर्थव्यवस्था को भी बर्बाद करेगा या हमारे अर्थव्यवस्था को भी कमज़ोर करेगा। तो इस चीज़ का हमें बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा कि indian monsoon एक जुआ है तो सब पे उसका इम्पैक्ट पड़ेगा, सिर्फ और सिर्फ एक सेक्टर पे नहीं पड़ेगा, ठीक है। और इसलिए क्योंकि हमारी जो है सो मैक्सिमम सिंचाई जो होती है वो मानसून से ही होती है। हमारे फसल जो है सो मैक्सिमम जो है सो हम लोग मानसून, मानसून डिपेंडेंट हम लोग एग्रीकल्चर करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट इसमें आपका आएगा कि हिमालय का क्या रोल होगा।
Role of Himalaya, Himalaya के इसमें क्या रोल रहेगा indian monsoon में? तो हिमालय का जो है सो बहुत सारा रोल है इसमें, ठीक है। तो हम लोग जो है सो इसको <clears throat> दो पार्ट में डिवाइड करेंगे जनरली, या हम लोग एक इसको तीन पार्ट में डिवाइड कर देते हैं। दिख रहा है आपको? हम्म, चलिए, तो यहाँ पे हम लोग बात करेंगे समर मानसून की, फिर हम बात करेंगे विंटर मानसून की, और फिर हम बात करेंगे बायोडाइवर्सिटी की। ओके, तो यहाँ पे समर मानसून में हिमालय क्या काम कर रहा है कि यह जो है सो <clears throat> आपको पता है यहाँ से हवा उठी और ये शिवालिक के किनारे किनारे तक यहाँ से आई, तो ये जो है सो वेस्टर्न और यहाँ पे इधर से गई यहाँ हिमाचल प्रदेश तक, तो इस पूरे रीजन में बारिश करा करके, और चूँकि यहाँ पे ये ऊंचा है तो पूरा हीट को ट्रैप कर लिया, और चूँकि हम लोग जो है सो टेम्परेट में इधर टेम्परेट इधर ट्रॉपिकल हो गया, लेकिन हम लोग पूरा टेम्परेट में ट्रॉपिकल मौसम होने का कारण यही है। तो यहाँ पे समर मानसून में जो है सो आपका शिवालिक रीजन में यह आपको रेन कराता है, ठीक है। उसके बाद में <clears throat> दूसरा है कि यहाँ पे आ, क्लाउड बर्स्ट होता है, और उसके बाद में हीट कंटेन करता है यह, और टेम्परेचर को मेंटेन रखता है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट होगा यहाँ पे कि आपको <clears throat> बायोडाइवर्सिटी को मेंटेन रखता है। विंटर की बात अगर हम करते हैं यहाँ पे, तो विंटर में आपको यहाँ पे हाई प्रेशर का जोन है। जब हाई प्रेशर का जोन है तो यहाँ पे आपको कोल्ड एयर फ्रॉम साइबेरिया सारा उसको रोक देता है। उसके बाद में विंटर सीजन में रेन हिमालय के कारण होता है। और बायोडाइवर्सिटी की अगर हम बात करते हैं यहाँ पे, तो चूँकि यह पूरा जो है सो शिवालिक का रीजन हो गया, तो जब ये पूरा शिवालिक का रीजन हो गया, यहाँ पे लगातार बारिश हो रही, लगातार बारिश हो रही, लगातार बारिश हो रही, तो यहाँ पे गुड बायोडाइवर्सिटी होगा।
और यहाँ पे एक तरह से कहा जाए कि गुड फोटोसिंथेसिस भी हो गया, क्योंकि सूरज का लाइट डायरेक्टली इधर से पड़ रहा है। तो यहाँ पे हमारे indian monsoon में recent trends में हिमालय का भी एक बहुत बड़ा रोल है। ओके, आगे बढ़ते हैं हम लोग। <clears throat> अब यहाँ पे नेक्स्ट बात करेंगे आपका रोल ऑफ थार डेजर्ट का। थार डेजर्ट के इसमें क्या रोल है, तो यहाँ पे देखिए <clears throat> थार डेजर्ट जो है आपका ये वाला जो इलाका है, तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हाई टेम्परेचर और लो प्रेशर है, ठीक है। तो यहाँ पे हाई टेम्परेचर और लो प्रेशर होने के कारण जो है सो एक तरह से कहा जाए तो <clears throat> कन्वेक्शनल करंट यहाँ से आपको राइज हो रहा है और यही जो है सो आपका एंटी ट्रेड प्लस जेट बन रहा है, ठीक है। ऊपर से जाके अब इधर पंद्रह बीस पे उतर रहा है। तो यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट जो आता है यहाँ पे कि <clears throat> अब मान लीजिए कि इसको हम लोग चेंज करते हैं, अगर इसको यहाँ पे अभी इंदिरा कनाल हो गया, बाकी चीज़ हो गया, तो यहाँ पे जल्दी से गर्म नहीं होगा, गर्म नहीं होगा तो यहाँ प्रॉब्लम होगा। तो रिसेंट टाइम में फ्लड जो है सो राजस्थान में आ रहा है। तो इसका रीज़न क्या है अगर हम बात करते हैं तो इसका दो रीज़न होगा। एक तो यहाँ की आपका टोपोग्राफी क्या कहती है वो भी हमें थोड़ा देखना पड़ेगा, और दूसरा यहाँ पे रेनिंग के पोजीशन को देखना पड़ेगा। ओके, चलिए हम लोग एक एक करके दोनों को देखते हैं। तो रेन की अगर हम बात करते हैं इस रीजन में, तो recent trends में तो रिसेंट ट्रेंड में हो क्या रहा है यहाँ पे प्रॉब्लम कि यहाँ पे चूँकि इस रीजन में इंदिरा कनाल है तो चूँकि गर्म हवाएँ जाती है और वहाँ से मॉइस्चर ले रही हैं, मॉइस्चर ले रही हैं और ये आगे बढ़ती हैं और इधर वाली हवाएँ मिल गई, तो जो ना हवाएँ मिल जाती है Bay of Bengal वाली, तो इधर बारिश हो रहा है। तो बारिश तो हो रहा है, तो अगर ह्यूज रेन होता है तो क्या होगा, यह एक प्लेटू रीजन है और प्लस यहाँ पे सैंड्स है, बालू है। तो यहाँ पे मान लीजिए कि ये पूरा जो है सो सैंड्स है, तो बारिश आएगी तो यहाँ नीचे जाएगी और जब भरेगा तो ये फ्लो करना शुरू कर देगा, ये ऐसे फ्लो करना शुरू करेगा। तो प्लेटू रीजन और सैंड होने के कारण जो है so no more water retention capacity, okay, ज़्यादा वाटर की रिटेंशन कैपेसिटी नहीं है, तो इसलिए जो है यहाँ पे क्या आ रहा है, फ्लड आजकल देखने का आपको मिल रहा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। <clears throat> वेस्ट बंगाल Bihar वाला हमने बता ही दिया है। अब यहाँ पे एक, अ, जनरली आपसे क्वेश्चन अगर कोई पूछता है कि आपका यहाँ पे अगर आपसे कोई पूछ देता है कि बताओ भाई कि वेस्ट बंगाल और Bihar में जून जुलाई में तो रेन हो रहा है, लेकिन बाढ़ जो है सो अगस्त में क्यों आ रहा है, तो इसका रीज़न यह है कि Bihar और वेस्ट बंगाल की जो ज़मीन है वह जो है सो लो लोइंग, लो लेइंग एरिया है। और यहाँ पे क्या होता है आपका <clears throat> कि आपको जून जुलाई में हीटअप होता है यह, और मान लीजिए कि हल्का फुल्का बारिश हो गया तो उससे कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, रेनिंग प्लस वेपोराइजेशन हो रहा है। लेकिन जो आपका ये आसाम वाली जो वर्षा है ना, ये वाली, और ये जब आगे बढ़ती है तो Bay of Bengal जो ब्रांच है शिवालिक पे जब रेन करता है तो वह वाटर जो है सो आपका स्लोप से नीचे आएगा और फ्लड क्रिएट करेगा। स्लोप से नीचे आके आपको यहाँ पे क्या करेगा, फ्लड क्रिएट करेगा। और उस टाइम तक अगस्त तक जो है सो वाटर सेचुरेट हो जाएगा, मतलब कि आपका सॉइल जो होगा सेचुरेशन जोन में पहुँच गया। जब सेचुरेशन जोन में पहुँच गया तो अब वो और ज़्यादा वाटर को कैप्चर नहीं कर सकता है, इसलिए जो है सो अब वाटर जो है सो फ्लो करने लगता है। फ्लड आ गया मतलब वाटर का फ्लो ऑन लैंड आ गया, समझ रहे बात को। तो ये है आपका मेन रीजन, जून जुलाई में बारिश हो रहा है और यहाँ पे इधर हो गया। उसके बाद नेक्स्ट आपका हो गया आ, आपको जे एंड के में जो आपको विंटर में वर्षा क्यों हो रही है, यहाँ आपसे क्वेश्चन पूछ दिया गया, तो आपको यहाँ बताना पड़ेगा कि <clears throat> विंटर जो है सो आपका हाई प्रेशर जोन जो रहता है आपका हिमालय का रहता है एंड गंगा प्लेन का रहता है। देखिए कैसे, ठीक है, सूरज का ये जीरो डिग्री हो गया, सूरज अभी यहाँ पे है तो हवाएँ हमारी जो है सो ऐसे फ्लो कर रही हैं और हमारे यहाँ से हवा उठ रही है, यहाँ से हवा उठ रही है, यहाँ से हवा उठ रही है। ये कन्वेक्शनल करंट है, सन का पोजीशन यही है ना, तो कन्वेक्शनल करंट यहाँ से उठा और यहाँ से उठने के बाद में ये हवाएँ यहाँ उतर रही इंडिया के आसपास, इस लैटिट्यूड पे पंद्रह से बीस तीस डिग्री लैटिट्यूड पे हवाएँ आपकी यहाँ पे ऊपर से उतर रही हैं और यहाँ पे एक आपको हाई प्रेशर जोन बन रहा है और लो प्रेशर आपका यहाँ बना हुआ है और यही हवाएँ ऊपर से उतर रही हैं और ज़मीन से जो है सो आपका इस डायरेक्शन में फ्लो कर रही हैं।
क्लियर हुआ? तो ऊपर से हवाएं उतर करके और इस डायरेक्शन में ज़मीन पे फ्लो करेगा, और जब ज़मीन पे फ्लो करेगा तो चूंकि आपको हिमालय के टोपोग्राफी को समझना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए हिमालय के टोपोग्राफी ये है आपका। तो मान लो कि आपका एयर यहाँ पे है और एक यहाँ नीचे वाटर है, यहाँ पे ये वाटर बॉडी है गया, यहाँ पे और लेक हो गया, रिवर हो गया, और इसके बाद में यहाँ पे ट्री हो गया, यहाँ पे ये पूरा ट्री हो गया, यहाँ पे ये पूरा ट्री हो गया, ठीक है। तो अब यहाँ पे आपसे <clears throat> जो क्वेश्चन पूछा गया है कि बताओ भाई कि विंटर में रेन कैसे होगा, तो लोग क्या करते हैं यहाँ पे देखिए कितने बेवकूफ़ी वाली बात हो जाती है। एक चीज़ बताओ कि जब भी साइक्लोन, ये लोग क्या करते हैं कि डिस्टर्बेंस क्रिएट करेंगे, वेस्टर्न डिस्टर्बेंस सही है मैं मानता हूँ, यहाँ पे ये लोग क्या करते हैं साइक्लोन क्रिएट करा देते हैं। ये ये धरती पे साइक्लोन के लिए दो एयर कहाँ पे है भाई, हवाएं ऊपर से उतर रही हैं तो साइक्लोन आसमान में बनेगा ना, तो साइक्लोन आसमान में बनता है और घूमते हुए उतरता है, तो ये Bay of Bengal में जो है सो यहाँ पे चक्रवात आता है और इधर अटैक करता है, समझ ना बात को। लेकिन लोग यहाँ से चक्रवात बनाने लगते हैं, इसको मेडिटेरेनियन सी से जोड़ने लगते हैं। बुक ने भी, एनसीईआरटी ने भी यही लिखा है, तो वो गलत लिखा है, वो सही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे दो हवाएं नहीं है, हवा तो ऊपर से उतर रही है, जब हवा ऊपर से उतर रही है तो हवा ऐसे मूव करेगी, एक हवा इधर जाएगी, ठीक है, तो इधर तो कुछ जगह ही नहीं है, हिमालय है, ऊपर चढ़ेगी नीचे धंसेगी। तो जब हवाएं यहाँ पे ऊपर से जब नीचे उतरेगी तो गर्म होगी हवाएं, नीचे आती है टेम्परेचर ज़्यादा गर्म होगी और यहाँ मॉइस्चर ले लेगी, फिर ऊपर जाएगी तो वर्षा करेगी, फिर नीचे उतरेगी तो फिर पानी लेगी, फिर ऊपर वर्षा, और इस तरह से आपको इस वाले इलाका में आपको यहाँ पर रेन देखने को मिलता है और इधर आपको क्या स्नोफॉल देने को देखने को मिलता है। यहाँ पे इस वाले इलाका में स्नोफॉल और नीचे रेन देखने को मिलता है। तो यहाँ पे आपको मेन है कि यहाँ पे हाई प्रेशर जोन बन रहा है इसलिए ऐसा हो रहा है। तो इसको गलत कभी जो है सो आपको गलत एक्सप्लेनेशन नहीं देना है, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी। उसके बाद में हम लोग देख रहे थे जे एंड के में विंटर रेनफॉल देख लिया हम लोगों ने। अच्छा, अब हम लोग एयर ड्रेनेज को देख रहे हैं। एयर ड्रेनेज क्या होता है? तो अगर एयर ड्रेनेज की अगर हम बात करें यहाँ पे, तो एयर ड्रेनेज जो होता है एक तरह से कहा जाए तो वायु प्रवाह होता है, इसको हिंदी में हम लोग बोलते हैं वायु का प्रवाह।
तो देखिए आपका ये आपका ग्रेटर मिडिल और शिवालिक हो गया और एक गंगा का प्लेन हो गया। तो हवाएं जो है सो ऊपर से नीचे, चूँकि ऊपर चक्रवात बना है, ठंडी का टाइम है, तो हवाएं नीचे फ्लो करती हैं, नीचे उतरेंगी वो हवाएं तो वो गंगा के मैदान में आती हैं, तो तेज़ी से आती हैं विंटर सीजन में, और यहाँ पे हिमपात करती हैं, वर्षा होती है। तो यहाँ पे एक तरह से कहा जाए तो ऊपर से जो नीचे हवाएं आएगी वो तेज़ी से आती है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं कि यह जो है सो एयर का मूवमेंट है, और इसको हम लोग बोलते हैं कि यहाँ पे एयर ड्रेनेज है। तो ये हवाएं जो है आपका एयर ड्रेनेज के कारण जो है सो आपको गंगा प्लेन में आपको रेन देखने को मिलेगा, फॉग देखने को मिलेगा, मिस्ट देखने को मिलेगा, क्योंकि हवाएं ऊपर से नीचे उतर रही हैं। तो ये चीज़ें आपको गंगा प्लेन में देखने को मिलेगा। क्लाउड बर्स्ट हमने आपको समझा दिया है, और क्लाउड बर्स्ट इधर शिफ्ट कर रहा है तो क्यों कर रहा है, क्योंकि आपको जो है सभी Bay of Bengal आपका लेट आ रहा है और ये वाली जल्दी पहुंच जा रही है, तो इसके कारण हो रहा है क्लाउड बर्स्ट। और क्लाउड बर्स्ट क्यों हो रहा है, क्योंकि आपको <clears throat> जो है सो आपको माउंटेन पे दोनों साइड से एयर अप चढ़ता है, ऊपर जाकर के टेम्परेचर को लूज कर रहा है, दोनों दोनों अचानक से मिल गया, मॉइस्चर दोनों के पास में है, तो अचानक से वो बाल्टी भर भर के बारिश होने लगी, तो ऐसे इसलिए आपको यहाँ पे क्लाउड बर्स्ट हो रहा है, ठीक है। <clears throat> अब उसके बाद में यहाँ पे कहा जाता है कि इंडिया जो है सो आपका <clears throat> ठीक है, तो आप देखिएगा इंडिया का पोजीशन जो है कुछ ऐसा है, ये आपको 23 1/2 नॉर्थ हो गया, ओके। तो यहाँ पे ये वाला इलाका ज़्यादा है और ये वाले के एरिया लेस है, ठीक है। तो इसका जब एरिया लेस है और यह ट्रॉपिकल है और यह टेम्परेट है, तो यह टेम्परेट है या ट्रॉपिकल है, तो टेम्परेट और ट्रॉपिकल में टेम्परेट का एरिया ज़्यादा है, ट्रॉपिकल का कम है, लेकिन फिर भी जो है सो यह टोटल क्लाइमेट को हम लोग बोलते हैं कि ट्रॉपिकल टाइप क्लाइमेट है। पूरे को ट्रॉपिकल टाइप क्यों बोल रहे हो भाई, ये तो ट्रॉपिकल तो कम है। तो यहाँ पे आपका रीजन क्या आता है, ये मानसून, ये वाली जो एयर है, ये वाली जो हिमालय है, यह क्या करता है कि जो मानसून वाली एयर है, चूँकि मानसून वाली एयर में क्या है आप देखिएगा, तो आप मानसून की एयर की अगर हम थोड़ा सा चर्चा करें तो मानसून एयर में वेपर है, अब वेपर में क्या है, लेटेंट हीट है ना जी, तो लेटेंट हीट है तो वेपर में वाटर होगा अब प्लस एयर होगा अब प्लस टेम्परेचर हो गया, तो वाटर बरस गया, एयर ऊपर उठ गया और टेम्परेचर यहीं पे रुक गया। तो यह टेम्परेचर जो रुका वह यहाँ पे जो है सो गर्मी प्रदान करता है और भारत के ओवरऑल टेम्परे एरिया को क्या बोलता देता है यह कि हमारा जो क्लाइमेट है वह ट्रॉपिकल क्लाइमेट है। ओके, तो इस चीज़ को हमें ध्यान रखना है। अच्छा, दूसरा चीज़ एक और काम है कि इधर से साइबेरिया वाली ठंडी के दिनों में जो हवा आती है उसको ये रोक देता है। तो ये दो काम कर रहा है कि एक तो हीट को रिटेन कर रहा है और दूसरा है कि साइबेरिया वाली एयर को आने से रोक दे रहा है, इसलिए जो है सो भारत की ओवरऑल क्लाइमेट क्या होता है, ट्रॉपिकल हो जाता है। ये बार बार इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है और इवन एट आपको एग्जाम में भी जो है सो आपका डे टू डे एग्जाम है उसमें भी क्वेश्चन पूछा जाता है। अब हम लोग यहाँ देखेंगे कि हाल के वर्षों में आपका हाल के वर्षों में जो ईस्टर्न कोस्ट है वहाँ पे ज़्यादा साइक्लोन आ रहा है। तो आपको पता है कि साइक्लोन आने के लिए यहाँ पे दो प्रक्रिया है, एयर का टकराना दोनों साइड से, तो साइक्लोन आएगा। दो एयर जब आपको सामने सामने से टकराएगा तभी साइक्लोन आएगा, नहीं तो नहीं आएगा। तो अब यहाँ पे ये साइक्लोन जो आता है ये आपको इधर मूव करता है और पूरी अर्थ हमारी ऐसे मूव कर रही है, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या है कि <clears throat> ये साइक्लोन अर्थ चूंकि इधर मूव कर रहा है तो साइक्लोन इधर मूव कर रहा है ऐसा नहीं कहा जा सकता, क्योंकि ये पूरा का पूरा इन्वायरमेंट भी अर्थ के साथ घूम रहा है। ये नहीं कि सिर्फ अर्थ घूम रहा है और इन्वायरमेंट वही है। तो अगर आप यह उत्तर देंगे तो आपको यह उत्तर गलत हो जाएगा। तो यहाँ पे इस चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा। तो हमारा साइक्लोन इधर क्यों मूव कर रहा है, यहाँ पे क्वेश्चन आता है। तो देखिए एक्चुअल में क्या है कि साइक्लोन जो है सो क्या रहता है आपका लो हाई टेम्परेचर और लो प्रेशर का जोन होता है। साइक्लोन जहाँ पे भी होगा यहाँ पे हाई टेम्परेचर होगा और लो प्रेशर होगा, तभी तो यहाँ से एयर उठेगी या दोनों एयर आके टकराएगी, यही फिनोमिना होता है ना जी। तो अब यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे ज़्यादा इंडस्ट्रियल एक्टिविटी होने लगी है, ट्रांसपोर्ट सेक्टर डेवलपमेंट होने लगा है, माइनिंग होने लगा है, डिफॉरेस्टेशन होने लगा है। तो यहाँ पे जो है सो चूँकि यहाँ पे फिर भी हाई प्रेशर मिल जाता है उसको, लेकिन यहाँ पे जो है सो हमेशा आपको सॉरी यहाँ पे जो है सो हमेशा हाई टेम्परेचर मिलने लगा है। और इस एरिया में भी आजकल साइक्लोन यहाँ जो बन रहा है साइक्लोन, इसको तो इधर मुड़ना चाहिए, इधर मुड़ना चाहिए, इधर बनना चाहिए, बढ़ता भी ऐसे है, लेकिन आजकल ये साइक्लोन कुछ ऐसे जाने लगा है, ये ऐसे मूव कर रहा है, ये वाला कुछ ऐसे मूव कर रहा है, ये वाला कुछ ऐसे मूव कर रहा है। इसका रीज़न क्या है, तो यहाँ पे भी टेम्परेचर बढ़ रहा है क्योंकि यहाँ पे इंडस्ट्रियल एक्टिविटी हो रही है।
समझ रहे हैं? तो यहाँ पे इंडस्ट्रियल एक्टिविटी, यहाँ पे इंडस्ट्रियल एक्टिविटी, तो यह साइक्लोन तो इधर ही मुड़ेगा ना, क्योंकि उसको तो हाई टेम्परेचर का साइड ही जाना है, तो ये इधर मुड़ता है। और ये वाली टेम्परे ये वाली साइक्लोन को इधर मुड़ना था, लेकिन ये इधर नहीं मुड़ करके ये ऐसे मुड़ कर जा रहा है। तो ये जो है सो आपका recent trend of the Indian climate में आप समझ सकते हैं कि ऐसा जो है सो आजकल ट्रेंड देखने को हमें मिल रहा है। ओके, नेक्स्ट हम लोग देखते हैं आपका यहाँ पे साइक्लोन हो गया। आ, उसके बाद में आपका आ, मैंने आर्टिफिशियल रेन के बारे में बता दिया है। तो आर्टिफिशियल रेन में हम लोग सिल्वर आयोडाइड की छिड़वा छिड़काव करते हैं साठ से सत्तर पचहत्तर परसेंट अगर हमारा आरच है शाम में, अब तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी है तो। तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं कि यहाँ पे जो है सो यहाँ पे इधर इधर जहाँ पे हमें वर्षा कराना है वहाँ पे हमने सिल्वर आयोडाइड के जहाज़ से छिड़काव करा देते हैं, तो ये बारिश हो जाती है। लेकिन दिक्कत क्या है कि लैंड और सी ब्रिज बढ़ना बहने के कारण क्या होता है कि बारिश हमें यहाँ चाहिए लेकिन बारिश यहाँ हो गया, यहाँ चाहिए तो यहाँ हो गया, तो ये इसलिए जो है इसमें दिक्कत है, ठीक है। तो ये आपको हमने पहले बता चुके हैं। उसके बाद में आपको हिमालय हिमालय बर्न रिवर जो है सो मैक्सिमम जो है सो आपको साउथ में फ्लो कर रही है। ये भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आपका ये हिमालय है, ये आपका हिमालय हो गया, ठीक है, तो ये आपको ग्रेटर मिडिल और शिवालिक हो गया। तो सूरज आपको, सूरज का जो प्रकाश है वो हिमालय पे सीधे ऐसे पड़ता है और मानसून की रेन कुछ ऐसे जा कर के ऐसे मूव करती है और इधर से जाके ऐसे मूव करती है। तो यहाँ पे हिमालय के साइड में बारिश अच्छी हो रही है, यहाँ पे अगर कहें तो यहाँ पे आपका गुड रेन हो रहा है, वर्षा अच्छी हो रही है, और दूसरा है कि आपका गुड सनलाइट है। तो यह दोनों फैक्टर किसके लिए है? बायोडाइवर्सिटी के डेवलपमेंट के लिए दोनों बेस्ट फैक्टर है, ठीक है। तो बायोडाइवर्सिटी के डेवलपमेंट के लिए ये दोनों बेस्ट फैक्टर है, इसलिए जो है सो हिमालय के साउथ में चूँकि बारिश भी अच्छी हो रही है तो यहाँ से आपको रिवर निकल रही है, फ्लडिंग हो रहा है, और दूसरा चीज़ है बायोडाइवर्सिटी भी अच्छा है हिमालय के साउथ में as comparison to the north Himalaya. तो ये आपके लिए एक बहुत ही शानदार आपको प्रश्न है जिसका आपको उत्तर ऐसे अप्रोच करना है, नहीं तो आप गलत करके आ जाएंगे। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आता है कि जो आपका सेवन सिस्टर स्टेट है वहाँ पे ज़्यादा ओस क्यों पड़ रहा है, ये भी एक क्वेश्चन आता है। More dew in the seven sister state. तो इसका रीज़न एक होगा कि यहाँ पे आपको इस एरिया में कोई डेजर्ट नहीं है, पहला चीज़। दूसरा चीज़ है कि यहाँ पे गुड रेन हुआ है, गुड रेन होगा तो यहाँ पे गुड बायोडाइवर्सिटी होगा, बायोडाइवर्सिटी का हम बीडी लिख देंगे यहाँ पे। और जब ये सारा चीज़ होगा तो जाहिर सी बात है कि आपका इवेपो ट्रांसपिरेशन होगा, और इवेपो ट्रांसपिरेशन हुआ और आर एच पहुँच गया आपका हंड्रेड और यहाँ पे हो गया ड्यू। दूसरा चीज़ यहाँ पे यह है कि Bay of Bengal के यह पास में है, तो यह भी आपको यहाँ पे अगर इस टाइप के क्वेश्चन आता है तो ये सारे पॉइंट आपको लिखने पड़ेंगे, तब जाके आपको अच्छा मार्क्स मिलेगा। और मैप तो आपको बनाना ही बनाना है। अच्छा, उसके बाद में इंडिया के थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे <clears throat> पैलियो क्लाइमेट के बारे में अगर हम बात करते हैं, पैलियो क्लाइमेट ऑफ इंडिया की अगर हम बात करें यहाँ पे, तो पैलियो क्लाइमेट का मतलब ये होता है कि यह आपका पुराना या ओल्ड क्लाइमेट। तो आपको ये इंडिया है, सपोज डैट <clears throat> यहाँ पे ये जीरो डिग्री है, तो पहले हमारा इंडिया यहाँ था और पहले हमारा इंडिया यहाँ था, तो ये इंडिया का मूवमेंट है, ये इंडिया का मूवमेंट है और यहाँ पे जो है सो इंडिया का ये मूवमेंट हुआ है। तो यहाँ पे जैसे जैसे इंडिया पहले इधर था तो यहाँ बर्फ़ पड़ रहा होगा, यहाँ पे आया तो खूब बढ़िया आपको बारिश हुई, तो यहाँ पे बढ़िया आपको नारियल का पेड़, तो Maharashtra में खुदाई करने के बाद में यहाँ पे आपको नारियल का पेड़ मिलता है। जो अब यहाँ पे आज के डेट में आपको बीच में यहाँ पे नारियल का पेड़ उस टाइप के या जो है सो आपको उस टाइप के फॉरेस्ट देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन यहाँ पे पहले देखने को मिला। इसका रीज़न क्या है कि ये पेलियो क्लाइमेट है कि अर्थ के चूँकि इंडिया का मूवमेंट हुआ है इस डायरेक्शन में, तो आज के डेट में हमारे यहाँ जो आपका आ, एक तरह से कहा जाए तो सेमी ट्रॉपिकल क्लाइमेट था, यहाँ ट्रॉपिकल क्लाइमेट हो गया और यहाँ पे क्या हो गया आपका कोल्ड क्लाइमेट हो गया। तो इंडिया ने जो है सो तीनों क्लाइमेट का मज़ा लिया है। तो यहाँ पे हमारा जो है सो मैक्सिमम हमने एफर्ट किया कि आपको जो भी मानसून से रिलेटेड जो टिपिकल क्वेश्चन बनते हैं उसको हम लोग सॉल्व करें। हम मोस्टली हम लोगों ने कर लिया है। Thank you.